दोस्तों, ये है एक और special C O two powered air gun. ये है Colt Special Combat. चलिए इसे चेक करते हैं। तो ये है Special Combat Colt Classic. ये एक C O two powered air gun है और इसके लिए आपको लाइसेंस की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इस प्रकार की बॉक्स पैकिंग में आता है और जो डिटेल स्पेसिफिकेशंस है वो बॉक्स के पीछे मेंशन किया हुआ है। ये point one seven seven calibre का है और जो वेलोसिटी है ये है one twenty five metres per second. Ten metres तक आपको काफ़ी बढ़िया एक्यूरेसी मिल सकती है। तो चलिए मैं आपको इसकी अनबॉक्सिंग करके बताता हूँ। तो बॉक्स में एक तो ये कार्ड दिया हुआ है जिसमें कुछ स्पेशल इंस्ट्रक्शंस है, गन कल्चर और केयर के बारे में जानकारी दिया हुआ है। और ये है Colt Special Combat, इसका यूज़र मैनुअल जिसमें आपको इस प्रोडक्ट के बारे में जानकारी मिल जाएगी। और जो गन है ये देखिए इस प्रकार का है, ये काफ़ी बढ़िया दिखता है और रियलिस्टिक भी है। इसके अलावा इस बॉक्स में तो और कुछ नहीं है, लेकिन मेरे पास ये सी ओ टू के कैप्सूल्स हैं, स्टील बीबीज़ और ये है गन होल्स्टर। तो ये है Colt special combat air gun और ये रियल गन की तरह दिखता है। इनफैक्ट जो वेट है वो भी वैसा ही है। यहाँ पर अगर आप देखें तो काफ़ी बढ़िया सा टेक्सचर दिया हुआ है, ऐसा लगता है जैसे कि वुड का बना हुआ है, लेकिन ये plastic का है। और यहाँ पर Colt का लोगो है। वैसे ज़्यादा करके इस air gun की जो बॉडी है ये मेटल की बनी हुई है, खास करके ऊपर की तरफ ये मेटल स्लाइड दिया हुआ है। इसका जो हैंड फील है ग्रेट है। ये है front sight, ये है rear sight. और ये जो rear sight है, अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखें, इस पर स्क्रू का उपयोग करके इसे आप एडजस्ट कर सकते हैं। यहाँ पर भी स्क्रू दिया हुआ है जिसे आप एडजस्ट कर पाएंगे। ये है हैमर। यहाँ पर safety मैकेनिज्म दिया हुआ है। जो ट्रिगर है ये लॉक हो गया है और इस प्रकार से आप इसे अनलॉक कर सकते हैं। अब ये फायर करेगा। तो इसे आप दो तरीके से फायर कर सकते हैं, एक तो है इस प्रकार से और दूसरा है इस प्रकार से। इस गन का लुक काफ़ी अलग है और काफ़ी इंटरेस्टिंग भी है। और ये Magazine रिलीज़ बटन दिया हुआ है, तो इस प्रकार से आप जो Magazine है इसे रिलीज़ कर सकते हैं। ये देखिए, तो Magazine को मैं निकाल देता हूँ और यहाँ पर रख देता हूँ। इसे यूज़ करना बहुत ही आसान है, आपको सिर्फ एम लेना है और शूट करना है। इसका ये स्लाइडर जो है इसे आप इस प्रकार से पीछे की तरफ मूव कर सकते हैं। तो यही फंक्शनैलिटी इसमें दिया हुआ है। ये ब्लो बैक air gun नहीं है। वैसे मार्केट में ब्लो बैक air guns मिल जाएंगे, लेकिन ये नॉर्मल गन है जो कि सी ओ टू पावर्ड है। लेकिन इसमें एक और फंक्शनैलिटी दिया हुआ है, आप इस प्रकार से पीछे की तरफ पुल कर सकते हैं और यहाँ पर इस प्रकार से लॉक कर सकते हैं। ये वैसा ही फील देता है जैसे कि मूवीज़ में आपने देखा होगा। और ये जो बटन है इसे प्रेस करते ही ये देखिए इस प्रकार से ये पोजीशन में आ जाता है। तो बस यही फंक्शनैलिटी इसमें दिया हुआ है, अदरवाइज़ आपको सिंपली इसे फायर करना है। अब ये जो Magazine है यहाँ पर आपको सी ओ टू डालना है, वो मैं आपको थोड़ी देर में डाल के बताने वाला हूँ। प्लस यहाँ पर आपको बीबीज़ डालना है। यहाँ पर स्प्रिंग मैकेनिज्म दिया हुआ है, आप यहाँ पर इस प्रकार से नीचे तक पुल कर सकते हैं और ये लॉक हो जाता है। और फिर आपको यहाँ पर बीबीज़ डालना है, तकरीबन 19 बीबीज़ आप डाल सकते हैं। और उसके बाद में ये देखिए, इस प्रकार से ये जो स्प्रिंग मैकेनिज्म है ये बीबीज़ को ऊपर की तरफ पुश करता है, तो ऑटोमेटिकली जो बीबीज़ है वो लोड होंगे, आपको फायर करते जाना है। आप कंटिन्यूस फायरिंग भी कर सकते हैं। और इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि यहाँ पर नीचे की तरफ ये स्क्रू मैकेनिज्म दिया हुआ है, जिसका उपयोग करके जो CO2 है उसे आप पंचर कर पाएंगे। तो सिस्टम बहुत ही बढ़िया है। तो चलिए अब मैं इसमें CO2 डालता हूँ। तो इस प्रकार का है CO2 capsule और मेरे पास ये ऑयल है, पेलगन ऑयल, लुब्रिकेशन के लिए। बेहतर होगा कि आप इसे यूज़ करें। तो एक ड्रॉप आप यहाँ पर इसके ऊपर डाल सकते हैं। ये देखिए, ये बेसिकली जो गन है इसे लुब्रिकेशन करने वाला है और लाइफ काफ़ी बढ़िया रहेगा। अब ये जो CO2 है इसे मुझे यहाँ पर इस प्रकार से इसके अंदर डालना है। अब ये अच्छी तरीके से फिक्स हो गया है। इसके बाद में ये जो स्क्रू मैकेनिज्म दिया हुआ है इसे मुझे इस प्रकार से रोटेट करना है ताकि यहाँ पर जो सील है ये पंचर हो जाए। और थोड़ा सा टाइट करते हैं। ये लीजिए, अब ये टाइट हो गया है। और अब अगर मैं चाहूँ तो इसमें बीबीज़ डाल सकता हूँ। फ़िलहाल ये एम्प्टी है और मैं इसे इस गन में डाल देता हूँ। ये देखिए इस प्रकार से, और ये अब फायरिंग करेगा। अगर इसमें बीबीज़ होगा तो बीबीज़ फायर होने वाला है। वैसे ये फ़िलहाल एम्प्टी है, लेकिन मैं आपको फायर करके बताता हूँ कि इसका साउंड कैसा है। ये देखिए, काफ़ी बढ़िया है, काफ़ी पावरफुल है। तो इस प्रकार के जो गन्स हैं आप इन्हें aim practice के लिए या फिर अगर आप फिल्म्स बनाते हैं उसमें आप एक्शन सीक्वेंस है गन्स यूज़ करना चाहते हैं तो इस प्रकार के गन्स यूज़ कर सकते हैं। वैसे आपको स्पेशल इफेक्ट्स देना पड़ेगा, लेकिन काफ़ी रियलिस्टिक है और काफ़ी सेफ भी है। अगर आप बीबीज़ इसमें नहीं डालेंगे तो किसी को हर्ट नहीं करने वाला है फिल्म सेट पर। और अगर आप aim practice करना चाहते हैं तो थोड़ा सा केयरफुल रहिए, क्योंकि ये जो गन्स हैं ये वैसे रियल गन्स तो नहीं है, लेकिन आपको जो safety प्रोटोकॉल्स है उसे फॉलो करना है। इसे किसी के ऊपर पॉइंट मत कीजिए और ये जो गन्स हैं इन्हें शो ऑफ मत कीजिए। इन्हें आपको क्राउडेड प्लेस में नहीं लेके जाना है, स्ट्रिक्टली aim practice के लिए। और वैसे भी ये जो गन्स है इनके लिए आपको लाइसेंस की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ऑफकोर्स अगर आप इसे ख़रीदना चाहते हैं तो आइडेंटिटी प्रूफ आपको देना पड़ेगा। तो मुझे ये गन काफ़ी बढ़िया लगा। ये जो Magazine है आप कभी भी इसे निकाल सकते हैं और इसमें जो CO2 है हो सके तो इसे यूज़ करें और इसका जो कैप्सूल है इसे आप निकाल के फेंक दीजिए। गन के अंदर काफ़ी दिनों तक रखें मत, क्योंकि हो सकता है कि ये जो CO2 का जो पॉइंट है वो डैमेज हो जाएगा लॉन्ग रन में। वैसे दो या तीन हफ्ते तक अगर आप ये जो CO2 capsule है इसमें रखते हैं तो कोई इशू नहीं है, लेकिन कुछ दिनों के बाद जो CO2 है इसका जो पावर है ये एक्चुअली कम हो जाता है। अब मैं फायरिंग करने वाला हूँ। ध्यान से देखिए, इसका जो स्लाइडर है ये पीछे की तरफ नहीं जाता है, मतलब कि ब्लो बैक एक्शन नहीं है। ये देखिए। और इस टाइप के गन्स का सबसे बड़ा एडवांटेज ये है कि एक तो रिकॉइल नहीं होता है, दूसरी चीज़ ये कि क्योंकि इसमें ब्लो बैक एक्शन नहीं है उसके कारण जो CO2 है ये कम यूज़ होता है, मतलब कि आप ज़्यादा बीबीज़ फायर कर पाएंगे इस प्रकार के गन्स के साथ में। तो इसमें जो मैंने CO2 डाला हुआ है ये तकरीबन तीन Magazine राउंड्स, मतलब कि 19 ईच राउंड में अप्रॉक्सीमेटली 40 टू 50 बीबीज़ आप फायर कर पाएंगे एक CO2 के साथ में, उससे ज़्यादा भी डिपेंड करता है। और जो Blowback गन्स होते हैं जिनका जो स्लाइडर है ऑटोमेटिकली आगे पीछे मूव करता है, आपने देखा होगा मैंने उसके ऊपर वीडियो भी बनाया हुआ है। वो जो गन्स है उनमें जब आप CO2 डालते हैं तो जो नंबर ऑफ बीबीज़ आप फायर कर पाएंगे वो कम होता है कंपेयर टू ये गन्स जिसमें Blowback action नहीं है। अब इस प्रकार के जो गन्स होते हैं ये इतने सस्ते नहीं आते हैं और लाइसेंस की ज़रूरत नहीं है। वैसे मैंने कुछ CO2 powered guns और अन्य गन्स का वीडियो बनाया है, तो आप कमेंट्स के माध्यम से मुझे बता सकते हैं कि आपको कौन सा गन, air gun सबसे बढ़िया लगा। देखते रहिए।